तो जब मैंने येवाली वीडियो अप्रोड करी ना इंस्टाग्राम पर और यूट्यूब पर तो मुझे बहुत से कॉमेंट्स आते हैं कि वॉल पुट्टी से हम बॉटल आट कर सकते हैं क्या ये वॉल पुट्टी बॉटल पर टिकी रहेगी चाहे वो ग्लास की बॉटल हो या प्लास्टिक की और कहीं इसमें क्रैक्स तो नहीं आ जाएगी तो इसी तरह कि बहुत से क्योशन्स इखटे हो गए थे तो आपके लिए मैंने एक छोटा सा एक्सपरिमेंट किया है तो यहाँ पर मैंने सेम बॉटल को 24 आर्स के लिए पानी में रहने दिया और उसके बाद में मैंने इसे स्क्रेच करके भी देखा बट वॉल पुट्टी नहीं निकली तो इसका मतलब है कि वॉल पुट्टी के साथ में बॉटल पर वर्क करना बिल्कुल सेफ है और इस तरह की वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले थैंक्यू